एक्जाम की टेंशन, अटकी हुई पेंशन, प्रमोशन के लिए सिफारिश या लाइफ पार्टनर की गुजारिश, अक्सर लोग छोटी बड़ी प्रॉब्लम्स लेकर मंदिर जाते हैं, लेकिन आंध्र प्रदेश के नंद्याल का एक यूनीक टेंपल बन गया है लगातार कम होते हुए ग्राउंड वाटर जैसी बड़ी समस्या का O.M.G. सल्यूशन, Modern Architecture और Traditional Techniques के धमाकेदार कॉम्बिनेशन से बना Temple of Steps. जानते हैं कि इसके कुंड में कितना पानी स्चोर होता है? 13,70,000 लीटर पानी और इस पानी ने नंद्याल की सूखी जमीन को फिर से हरा-भरा कर दिया है O.M.G. दोस्तों, हजारों सालों से मंदिर प्रार्थना के साथ मिलने जुलने की जगह भी रही है और उनमें बने step wells जिने बावलियां या कुंड भी कहते हैं water conservation का जरिया रहे हैं इसका best example है राजिस्थान की famous चांद बावडी जो के हर्शत माटा मंदिर के पास बनी है या फिर आसाम के कामख्या मंदिर में बनाया गया सौभाग्य कुंड इनी step wells के concept और design से inspired है ये state of the art temple of steps और इस दमदार आइडिया को execute किया है हमारे होनहार architect समीप पदोरा ने जिन्होंने 2019 में नंदियाल में मारी entry और कर दी OMG वाली बार इनको initially यहां एक भव्य मंदिर बनाने का एक challenging project मिला था लेकिन किसानों को खेतों तक पानी पहुचाने के लिए जूचता देख इन्होंने दिमाग के घोड़े दोडाए और design किया ये incredible solution Temple of Steps की actually कहानी ऐसी है कि वहां पर quarrying process चल रहा था quarrying के process में पानी वेस्ट हो रहा था हम ने ऐसा सोचना शुरू कि अगर ये पानी हम collect करके एक कुंड बनाए जिससे पानी वापत जमीन में जा सके और evaporate नहीं वेस्ट नहीं हो यानि बगल में छोड़ा और शेहर में धिंडोरा Sameep ने कौरी का पानी कुंड तक पहुचाया साथ ही बनाया 50 feet उचा 800 feet लंबा, 80 feet चौड़ा और 10,000 square feet में फैला 48 steps वाला ये innovative temple लेकिन Sameep जी, मंदिर पानी की समस्या कैसे solve करता है जब हमारे पास पानी ज्यादा हो जाए कुंड में तो वो पानी हम खेतों में भी रिलीज कर सकता है तो लोग वापस जो उनके क्रॉप्स हैं वो ही तुगा सके हैं यानि प्रार्थना, पानी पैदावर इस मंदिर के तीन स्थम्भ हैं दोस्तों इस गजब के प्लाइन को एक्जिक्यूट करने के लिए समीप ने लाइन की कैरेक्टर 6 का सहरा लिया लो लाइंग एरियाज में कुंड बनाया और रेज़ एरिया पर टेम्पल फिर लाइमस्चोन क्वरी, कुंड और खेतों को पाइप के जरीय कनेक्ट किया और फाइनली कुंड के चारों और लगाए फाइटो रेमिडेटिंग प्लांट्स यानि ऐसे प्लांट्स जो अंदर आते हुए पानी को साफ करते हैं और इस बहतरीन प्लाइनिंग का असर दिखाया यहां उगने वाली फसल पांट साल पहले हमारे यहां पानी ही नहीं था सारी फसल सूखी पड़ जाती थी पर अब इस मंदिर के कुंड की वज़ा से हम एक ही साल में दो की जगा तीन तरीकी की फसल उगा सकते हैं यानि नंदियाल के लोगों के लिए बालाजी के दर्शन की यात्रा तीन सौ किलोमेटर से सिर्फ तीन किलोमेटर हो गई है यही नहीं यहनोखा चेंपल गाउं के लोगों को आपस में जुड़े रखने का काम भी करता है ओ एम जी पानी होने के कारण आपका जो जेनरल वाटर टेबल है वो बढ़ना शुरू हुआ है आपको जो यहां ग्रीनरी दिखती थी वो पूरी चेंज हो गई है यहां गार्डन्स जैसे बन गए हैं और लोग अब यहां इस एरिया में भी टहलने आते हैं भाई वाँ, इंडिया के सूपर टैलेंटेड आर्किटेक्ट ने अपनी आउट उफ दो बॉक्स थिंकिंग से नंद्याल के लोगों के लिए दर्शन और खेती में जबरदस प्रदर्शन का मौडन सल्यूशन क्रीएट किया है और यही बात इन्हें और इस इनोवेटिव टेंपल अफ स्टेप्स को बनाती है O.M.G